क्या आपने कभी इतने सारे केकड़ों को सरक पार करते हुए देखा है नहीं न दरसले नजारा क्यूबा का है जहां हर साल गर्मी के मौसा में क्यूबा की खारी में पाई जाने वले मादा भूम की केकड़े जंगलों से निकल कर समून की तरफ जाते हैं ताकि करेबिया समून में अपने अंडों को दे सके इसी वज़ा से ये केकड़े अपनी जान की परवात किये बिना ही सरक पार करते हैं जिन में कुछ केकड़े गारियों के चलते मारे भी जाते हैं जिसके चलते हैं यहां की सरकार ने इन केकड़ों के लिए अंडरग्राउंड ब्रीज बना दिये हैं ताकि इन्हें में सख पर जाने की ज़ोत ना परें अगर आप इंडिया से हैं तो वीडियो को लाइक और चनल को सब्सकाइब कर दे ताकि हमें भी पता चले कि आप भारत मादा से कितना प्यार करते हैं इसकी वज़ों से हर साल बाढ़ आती और हजारों लोगी की जान तक चली जाती है इस वज़ों से इस नदी को चीन में जुख की नदी भी कहा जाता है और इस नदी में खून की प्यासी मसली भी पाई जाती है जो किसी भी इंसान को पॉल भर में मत की निन सुला सकती है इसलिए और सबसे खतनाक नदी को बताने से पहले अगर आप इंडिया से है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्काइब कर दे ताकि हमें भी पता चले कि आप भारत मता से कितना प्यार करते हैं इसलिए इस नदी में धातु की मत्ता काफी ज्यादा दुनिया के तीन सबसे खतनाक टूरिस्ट प्ले जहां जाने सबकी मौत भी हो सकती और आकरी वाला तो बहुत ही खतनाक है जिसे देखने के बाद आप करीक्शन कुछ इस तरह होगा लगता है लेकिन असल में यह जगा बेहदी खतनाक है क्योंकि यहां दुनिया के सबसे खतनाक जी रहते हैं और इस पार्क में उगने वाला पोधा भी जरी रहा होता है जो इंसान को तुरंत ही मौत के निन सुला सकता है नमबर टू डेथ वैली डेथ वैली का नाम सुनकर ह लेकिन यहां का तापान आपको सायद यहां रहने ना दे क्योंकि यह प्रित्वी का सबसे गौर्मर्स्थान में से एक है और यहां का तापान एक सब 34 डिग्री चल्शीयस तक रहता जो किसी भी इंसान को कुछी घंटों में जान ले सकता है तिसरी और सबसे खतनाक जगह क होती है साथ ही यह दुनिया के एक मत एक साज वालम की जिसे इतने करीब से देखा जा सकता है इस जगह पर अगर फुरी से भी गलती हो तो आपकी जान भी जा सकता है